सब्सक्राइब करें मेडिकल गुरुजी चैनल को और साथ ही दबाये बेल आइकन को ताक कि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो सवागत है दोस्तों आपका मेडिकल गुरुजी के एक फ्रेस अपीसोड में मेरा नाम है नहीं रवैंड आज यह बड़ी में हम बात करने वाल है हॉस्पिटल इमर्जनसी कोट्स के बारे में यह बड़ी अब बहुत ही इनफोमेटिव होने वाला है हो सकते वड़ीयो को अन तक जरूर से देखे दोस्तो हर एक हॉस्पिटर में safety को consider करके courts design किये जाते है तो हर एक हॉस्पिटर में emergency courts तो रहते ही रहते हैं और आज ये वीडियो में मैं इमर्जेंसी कोर्स के बारे में सारी इंफर्मेशन जो है वह आपके साथ शेयर करने वाला हूं आपको ये जानना बहुत ही जरूरी है क्योंकि आप कभी भी ऑस्पिटल जा सकते हो लेकिन यहां पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो नीचे जो लाल कलल का बटने उसे प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो साथ ही दबाओ बैल आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो मैं विडियो लेकर आता रहता हूं आज का जो हमारा टॉपिक है वह है इमर्जन्सी कोड्स हर एक मल्टी स्पेश्यालीटी हॉस्पिटल में रहते ही रहते हैं कोड एक्टिवेट करने की लेकिन जोबी मैं रहेगा जब भी आपको में जाओगे आपको इमर्जन्सी कोड दिखे का उसमें लिखी होगी अब यहां पर सबसे पहला जो कोड है वह है कोड रीव जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टन्ट है जिसको सबसे ज्यादा फोकस दिया जाता है जो है कोड ब्रू अब hospital अगर खुली है तो किस टाइप के patients आ रहे हैं वो predict नहीं कर सकते patient कभी भी crash हो सकता है उसे कभी भी cardiac arrest हो सकता है चाहे वो stress ECG test करवाने आया हो जिसे आप treatment test कहते हैं जिसमें दौड़ना होता है अगर वो normal outpatient भी है उसे भी cardiac arrest हो सकता है hospital में यह होने के chances होता है तो अगर ऐसा होता है तो उस time पे hospital में code blue activate होता है उस case में हर रोज एक team assign की जाती है code blue को जिस team को assign किया गया है वो team dedicated kit के साथ जितना हो सके उतना जल्दी patient की तरफ दौड़ती है जितना हो सके उतना जल्दी kit के साथ तो यह सबसे important code है दूसरा जो code है वो है code yellow अब यह है external disaster के लिए अगर आउटर environment में कुछ ऐसे चीज हुई है मानों आग लग गई है blast हुआ है ऐसी कोई चीज हुई है तो code yellow activate होता है उस टाइम पर major rule जो होता है वो security का होता है कि वो public को काम करे plus जो problem हुआ है उस पे भी focus करे तो यह जो code yellow है उसमें ज्यादा तर रोल होता है security का अब उसके बाद जो code है वो है code red अब code red जो है वो fire के लिए होता है अगर hospital premises में कहीं पर आग लगती है तो उस case में code red activate होता है अब अगर वह बहुत ज्यादा है तो यह थो होता है जब होस्पीटल में आग लगती है अब अगर वह बहुत ज्यादा है तो एक और एक्षन लिया जाता है फाइब रिकेट को बुलाया जाता है ताकि वह चीज इतने हो से कोटी जल्दी कवर कर सके अब उसके बाद जो कोड है वो है कोड़ परपल अब कोड़ परपल जो है वह होता है फिजिकल एस अलड के लिए अब काफी बार होस्पितल में ऐस लेकिन मैं एक साल जम्मू कर शुए गया था तकरीबन मैंने पाथ से साथ कोड पर पर अक्टिवट होई देखे थे जैसे ही डेथ होती थी रिलेटिव आउट ऑफ कंट्रोल चले जा दे सीधा डॉक्तर को पकड ले दे थे तो उसकेस में कोड पर पर अक्टिवट होता है जि उसके बाद जो कोड है वह है कोड ब्लैक, SIMPLE चा कोड है अगर आपको कोई BOM जैसी चीज जिए भूस्पिलर प्रेमिसेश में दिखती है तब जाकि एक कोड एक्टिवट होता है Mostly security फिर उसपे action लेती है अब उसके बाद जो कोड है वह है कोड पिंक अब कोड पिंक तब होता है जब kidnapping हो रही हो कोई छोटे से बच्चे की अब अगर फॉस्टिटल में एनाइस्यू पीईस्यू है अगर कोई मान लीजिए कोई भी स्टाफ का या स्टाफ के बहार का अगर बच्चे को लेके बहार जा रहा है तो उसे किड्नैपिंग कहा जाता है ऐसा अगर मान लीजिए आपको ही एड्मिट किया गया है आप भी गलती से गलती से आप लेके उसे बहार जा रहे हो तो उसकेस में भी यह कोड एक्टिवेट हो सकता है तो यहां पे यह चाइल अबडप्शन प्लस किड् कर रहा है वह बच्चे को प्रमिसे से बाहर ना ले जा पाए तो यह हो गया कोड पिंग अब जो कोड है वो है कोड औरेंज एवक्युएशन काफी बार हॉस्पिटल के गिर्या में से लोगों खाली करना पड़ता है तब जाकि कोड औरेंज अक्तिवर होता है जिसमें एव उसकेस में कोर्स होते हैं लेकिन वह आपके लिए इतने इंफरमेटीव नहीं है इतने जो मैंने कोर्स आपके साथ शेर किये वह बहुत ही कॉमन है और उसके होने के चांसेस प्रबैबिलिटी ज्यादा है अगर आप वस्पिजल में जा रहे हो तो यहां पर मैंने आपको आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि जब अगर आप मानलीचे होस्पिटल में आपके रिलेटीव के साथ हो सदनली कोड रेट अनाउंस होता है आपको पता ही नहीं चलेगा कहीं पर होस्पिटल में फायर लगे लेकिन अगर आप यह वीडियो देख के होस्पिटल जा र वो तक कोर्स की बारे में information पहुंचेगी तो शेर गीजिए अभी वीडियो को WhatsApp पे, Facebook पे, Instagram पे, सारे social media, Netflix पे अगर यहां तक वीडियो देखा ही है तो like तो बनता है एक like दे तो ताकि वीडियो जादा सजादा लोग तक पहुंचे अगर ऐसे वीडियो देखना है तो subscribe करो Medical Guruji चैनल को साथी दबाओ बैल आइकन को दाकि आप कोई भी update मिस ना करो आपको पता हिए every Tuesday, Thursday and Saturday नया वीडियो आता है अगर आपके माइन में कोई सवाल है को सुझाओ है तो comment section आपके लिए मैं आप आप से बात करूँगा जल्दी ही एक fresh content के साब से मुलाकात होगी अब तक लिए जाहें वदे माता है